हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। दोस्तों आज वीडियो हम देखने वाले हैं हम जो आपकी GK टी GK की टेस्ट चल रही है हमारी, खास करके वीडियो एग्जाम के लिए। उसमें दोस्तों इस वीडियो में आपका भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित कुछ क्वेश्चन आपके सॉल्व कराएँगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये दोस्तों भारतीय राजव्यवस्था का तीसरा पार्ट है। इससे पहले दो वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं और साथ ही कुछ वीडियो थ्योरी की बनाई थी आपकी, जैसे कि संविधान के जितने भी आपके अनुच्छेद हैं वो सब मैंने करा दिया है, और कौन सा स्रोत यानी किस संविधान का किस देश से लिया गया है स्रोत हो गया, संविधान संशोधन हो गया आपके, और साथ ही संविधान के भाग हो गए, और साथ ही संविधान की अनुसूचियां हो गई। तो दोस्तों ये तो मैंने ऑलरेडी आपके चैप्टर कराए हुए हैं। उसके अलावा ये हमारा तीसरा पार्ट है जो कि आपके वीडियो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वैसे दोस्तों सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन दोस्तों मैं पहले बता चुका हूँ आपको कि अगर केवल आपने वीडियो एग्जाम के लिए हमारी GK की टेस्ट सीरीज देख ली और साथ ही जो मैं करंट के पीडीएफ नोट्स आपको देने वाला हूँ एग्जाम से बीस बाईस दिन पहले, वो आपने पढ़ लिया, तो कम से कम पैंतीस क्वेश्चन आप एग्जाम में आराम से करके आओगे, ये मेरी गारंटी है। अगर आपको यकीन ना हो, जब आपका पेपर हो जाएगा तो उसके बाद पेपर से आप मिलाकर इनको देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके लिए है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में संघीय शासन व्यवस्था दी थी? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस या आपका भारत स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, यानी कि ऑप्शन सी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इस समय भारत में संघीय शासन की व्यवस्था की गई थी और साथ ही इसमें आपका केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली लागू की गई थी। इसमें केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली लागू की गई थी और साथ ही भारत में आपका संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी इसी अधिनियम के तहत, संघीय न्यायालय की स्थापना जो कि दोस्तों आपका उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी। अब दोस्तों बात करते हैं भारत स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। तो इसमें दोस्तों क्या हुआ था, भारत को स्वतंत्र एवं संप्रभु राष्ट्र घोषित किया गया था। संप्रभु एवं स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया था। दोस्तों जो भी पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ ये सारा पॉइंट आपको याद रखना है और साथ ही आपको बार बार रिवाइज करना है, जो कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आपका किया गया था, भारत को संप्रभु स्वतंत्र राष्ट्र घोषित। ठीक है। और दोस्तों इस समय आपका जो वायसराय का पद था उसको समाप्त कर, कर दिया गया था और साथ ही आपके डोमिनियन जो राज्य थे उनमें गवर्नर जनरल का पद जो आपका सृजित किया गया था। अब बात करते हैं भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ की। तो दोस्तों इसको आपको मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है, मार्ले मिंटो सुधार।
क्योंकि दोस्तों इसमें आपके जो मुस्लिम थे, मुस्लिम मुसलमानों के लिए आपका सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान आपका किया गया था पृथक निर्वाचन के आधार पर, ठीक है। मुसलमानों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान ये था आपका 1909 में, ठीक है। और अब अगर हम दोस्तों बात करें 1919 की, तो इसमें इसको क्या बोलते हैं, इसको दोस्तों बोला जाता है आपका मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, चेम्सफोर्ड सुधार इसको बोला जाता है आपका भारत सरकार ने उन्नीस सौ नौ को। और इसमें दोस्तों आपका प्रांतों में द्वैत शासन की शासन लागू किया गया था, प्रांतों में द्वैत शासन आपका लागू किया गया था इसमें, ठीक है। और दोस्तों साथ ही पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली आपको लागू की गई थी, पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली 1919 में। तो दोस्तों ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं आपका कि संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? Doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Sachchidanand Sinha, doctor Rajendra Prasad या दोस्तों आपका एस राधाकृष्णन। तो दोस्तों सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी संविधान सभा के चुने हुए स्थायी जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ऑप्शन सी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों बता दें कि संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी आपकी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। उस समय दोस्तों इसके जो आपके अस्थायी सदस्य बनाए गए थे संविधान सभा के सदस्य, सदस्य के अध्यक्ष के लोग, ठीक है, अस्थायी जो अध्यक्ष बनाए गए थे आपके वो दोस्तों बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था, ठीक है। लेकिन दोस्तों 11 दिसंबर 1946 को आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को आपका स्थायी अध्यक्ष बना दिया गया था, स्थायी अध्यक्ष, ठीक है। ये थे आपके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, दो वर्ष सात माह तेईस दिन, दो वर्ष दस माह पच्चीस दिन या दो वर्ष नौ माह सात दिन। तो दोस्तों इसमें समय लगा था आपका दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, यानी कि ऑप्शन ए इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास या आपका छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो दोस्तों संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था आपका छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, यानी कि ऑप्शन सी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। और साथ ही जो संविधान लागू हुआ था वो हुआ था आपका छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू।
इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है कि निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का जो अध्यक्ष था वो कौन था? जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो दोस्तों इसके अध्यक्ष थे आपके जवाहरलाल नेहरू, संविधान सभा की संघ संविधान समिति की, यानी कि ऑप्शन ए इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों ये आपका ये संघ शक्ति समिति के भी आपके अध्यक्ष थे। अगला दोस्तों आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये आपके अध्यक्ष थे आपके प्रारूप समिति के। और बात करें यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, तो दोस्तों ये अध्यक्ष थे आपके संचालन समिति के और साथ ही आपके थे नियम समिति के भी अध्यक्ष थे, नियम समिति के। अगले दोस्तों आपके सरदार वल्लभ पटेल हैं, तो दोस्तों ये थे आपके सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे और साथ ही थे आपका प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष भी थे। और दोस्तों जो आपकी सलाहकार समिति थी ये दोस्तों दो उपभागों में डिवाइड थी आपकी, ठीक है। एक थी आपकी मूल अधिकार उपसमिति और एक थी आपकी अल्पसंख्यक समिति। अगर दोस्तों यहाँ पर हम बात करें आपका अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष के बारे में, तो दोस्तों वो थे आपके एच सी मुखर्जी, ठीक है। और बात की जाए मूल अधिकार उपसमिति की, तो दोस्तों इसके अध्यक्ष थे आपके J B Kripalani, J B Kripalani. अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है कि भारत में समवर्ती सूची की संकल्पना किस देश के संविधान से ली गई है? जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड या यूएसए। तो दोस्तों समवर्ती सूची की संकल्पना ये ली गई है आपके ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, यानी कि ऑप्शन बी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। और बात करें जर्मनी के संविधान से, दोस्तों यहाँ से लिया गया आपका आपात उपबंध, आपात उपबंध आपका लिया गया जर्मनी के संविधान से। और साथ ही आयरलैंड के संविधान से लिया गया आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक तत्व आपके लिए हैं। और दोस्तों बात करें यूएसए संविधान से, दोस्तों यहाँ से बहुत कुछ आपका लिया गया है। एक दोस्तों आपके लिए गए मूल अधिकार यहाँ से, ठीक है, और एक लिया लिया गया आपका उद्देश्य का यानी प्रस्तावना का विचार यहाँ से लिया गया है। एक आपका न्यायिक पूर्वावलोकन लिया गया है, पुनर्वलोकन।
यूएसए के संविधान से। एक दोस्तों लिया गया आपका न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता ये भी आपकी यूएसए के संविधान से ही ली गई है। और एक दोस्तों आपका राष्ट्रपति जो आपका महाभियोग लगता है वो भी आपका यूएसए संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति पर महाभियोग और सुप्रीम कोर्ट तथा हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाए जाने की जो आपकी प्रक्रिया वो यहाँ से ली गई है। न्यायाधीशों को हटाए जाने के उपबंध जो है, यानी दोस्तों ये सब चीज़ें आपकी यूएसए के संविधान से ली गई हैं। क्या क्या? मूल अधिकार, उद्देशिका का विचार, न्यायिक पुनर्-, पुनर्विलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, राष्ट्रपति महाभियोग और सुप्रीम कोर्ट तथा हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाए जाने के उपबंध। ये दोस्तों इतना जो है आपका यूएसए संविधान से लिया गया है। अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। आर्टिकल उनतालीस से समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, ये एकदम सही है आपका। एक सेकेंड, आर्टिकल फोर्टी ये आपका ग्राम पंचायतों का संगठन, इससे संबंधित है दोस्तों। ये दोस्तों आपका इंपॉर्टेंट है वीडियो एग्जाम के लिए, ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। अगला आपका आर्टिकल चौवालीस जो कि समान नागरिक संहिता, ये भी दोस्तों आपका सही है। आर्टिकल फोर्टी एट न्यायपालिका कार्यपालिका से पृथक्करण, ये दोस्तों गलत है आपका, क्योंकि न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण जो लिया गया है वो आपका आर्टिकल फिफ्टी में है, ठीक है। और आर्टिकल फोर्टी एट में क्या है आपका, इसमें आपका कृषि एवं पशुपालन के संगठन है, कृषि एवं पशुपालन के संगठन, यानी कि ऑप्शन डी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका कि इनमें से कौन सा विषय समवर्ती सूची का है, पुलिस, आपराधिक मामले, रेडियो, टेलीविजन या विदेशी मामले। तो दोस्तों इसमें जो आप, आपके आपराधिक मामले हैं ये आपका समवर्ती सूची का विषय है, यानी कि ऑप्शन दूसरा आपका सही हो जाएगा। पुलिस जो वो आपका राज्य सूची का विषय है और रेडियो टेलीविजन ये दोस्तों आपका संघ सूची का विषय है और विदेशी मामले ये दोस्तों ये भी आपका संघ सूची का विषय है। अब देखिए दोस्तों संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची क्या होती है। देखिए संघ सूची जो होती है उसमें जो कानून बनाने का अधिकार होता है वो केंद्र सरकार के पास होता है, और राज्य सूची में जो होता है कानून बनाने का अधिकार वो आपका राज्य सरकार के पास होता है। समवर्ती सूची में जो आपके कानून बनाने का अधिकार होता है वो राज्य सरकार और साथ में केंद्र सरकार दोनों के पास होता है। लेकिन अगर दोनों में मतभेद है आपका तो उस स्थिति में आपका जो कानून बनाने का अधिकार है वो आपका संघ सूची के पास रहेगा, ठीक है, सॉरी केंद्र केंद्र सरकार के पास, ठीक है। अगला आपका है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। नागरिकता संविधान के भाग दो में सही है, मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में ये भी सही है, राज्य सरकार है संविधान के भाग छः में ये भी सही है, मौलिक कर्तव्य संविधान का भाग चार ये दोस्तों गलत है आपका, यानी कि ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। जो दोस्तों मौलिक कर्तव्य हैं ये आपके संविधान के भाग फोर ए में है, ना कि फोर में। और संविधान के भाग फोर में क्या है आपका, इसमें है आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपको देखते हैं कि भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था आपकी की गई है? दो, तीन, चार या पाँच। तो दोस्तों इसमें आपका तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है, यानी कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। कौन कौन से? एक आपका सामाजिक न्याय हो गया। इसमें दोस्तों क्या होता है कि आप किसी व्यक्ति के साथ उसके जाति, रंग हो, धर्म, ठीक है, लिंग के आधार पर कोई आप भेदभाव नहीं कर सकते हो, ठीक है, सामाजिक न्याय के अंतर्गत। दूसरा दोस्तों आपका आर्थिक न्याय है। इसमें दोस्तों क्या है कि आप आर्थिक आधार पर किसी के साथ आप भेदभाव नहीं कर सकते हो। और तीसरा दोस्तों आपका होता है वो है आपका राजनीतिक न्याय। इसका दोस्तों मतलब है जितने भी आपके कोई व्यक्ति आपका इंडिया का है उसको समान राजनीतिक अधिकार आपके प्राप्त होंगे। अगला आपका कि भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया था? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, तेईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस या आपका चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस या आपका पंद्रह उन्नीस सौ सैंतालीस। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम स्वीकार किया था बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। इसमें दोस्तों क्या है आपका, जो आपका राष्ट्रीय ध्वज है उसमें क्या है, इसके बीच में एक आपका चक्र है। अब जैसे क्वेश्चन दोस्तों ये बन जाता है, चक्र में आपकी कितनी तीलियां हैं, इसमें आपकी चौबीस तीलियां हैं। कि इस चक्र का जो आपका रंग है वो कैसा है? तो दोस्तों इस चक्र का जो रंग है आपका वो आपका नीला रंग है, नीला, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। और दोस्तों इसके राष्ट्रीय ध्वज की आपकी लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है आपका, लंबाई और चौड़ाई का अनुपात दोस्तों ये अनुपात है आपका तीन अनुपात दो, ठीक है। और दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज का जो आपका प्रारूप है वो आपका सारनाथ में जो अशोक सिंह स्तंभ है वहाँ से बने उस चक्र से आपका लिया गया है, जो कि आपका एक न्याय का प्रतीक है। अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका है कि वर्तमान में भारत में कितने राज्य एवं संघीय प्रदेश हैं? तो दोस्तों ऑप्शन है अट्ठाईस राज्य नौ संघीय प्रदेश, अट्ठाईस राज्य आठ संघीय प्रदेश, अट्ठा उनतीस राज्य नौ संघीय प्रदेश या आपका उनतीस राज्य आठ संघीय प्रदेश। तो दोस्तों वर्तमान में भारत में आपके अट्ठाईस तो राज्य हैं और साथ में आपके आठ संघीय प्रदेश यानी केंद्र शासित प्रदेश हैं, यानी कि ऑप्शन बी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला दोस्तों आपका है कि किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया था? सड़सठ अठारह उनहत्तर सत्तर। तो दोस्तों वो आपका संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस अधिनियम यानी कि उनहत्तर के तहत आपका वो दिया गया, किया गया था, ठीक है। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया था या दर्जा दिया गया था। और दोस्तों कब हुआ था लागू आपका अधिनियम, कब बना था ये आपको उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला आपका कि भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया जाता है, वह हैं आर्टिकल सोलह से बीस, पंद्रह से उन्नीस, चौदह से अठारह या तेरह सत्रह। तो दोस्तों वो है आपके आर्टिकल चौदह से लेकर आर्टिकल अठारह के बीच में, यानी कि ऑप्शन सी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर दोस्तों हम बात करें आपका आर्टिकल फोर्टीन की, तो इसमें दोस्तों क्या है आपका, इसमें आपका विधि की समक्ष समता।
दोस्तों यहाँ पर देखिए कम से कम आपको आर्टिकल चौदह से लेकर के इक्यावन तक तो आपको याद रखने हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि ये मानो आर्टिकल चौदह से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक एक क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है, ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। फिर दोस्तों हम बात करते हैं आर्टिकल फिफ्टीन की। इसमें क्या है आपका कि इसमें दोस्तों आपका है कि आपकी धर्म, धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, साथ ही जन्मस्थान के आधार पर आप किसी से भेदभाव नहीं कर सकते हो। जन्मस्थान के आधार पर विभेद का प्रतिच्छेद इसमें है आपका आर्टिकल फिफ्टीन में। और सोलह में क्या आर्टिकल में, ये दोस्तों आपका लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता, अवसर की समता। और बात करें आर्टिकल सेवनटीन में क्या है, इसमें दोस्तों आपका है छुआछूत का अंत, यानी कि अब आप किसी के साथ छुआछूत का व्यवहार आप नहीं कर सकते हो। और आर्टिकल एटीन में क्या है, इसमें आपका उपाधियों का अंत है, उपाधियों का अंत, ठीक है, ये सारे आपको याद रखने पांचों। अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका है कि संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया था? बयालीसवें संशोधन द्वारा, चौवालीसवें, छियालीसवें, अड़तालीसवें। तो दोस्तों संपत्ति के मौलिक अधिकार को आपका चौवालीसवें संशोधन के द्वारा आपका समाप्त किया गया था। और कब हुआ था संशोधन? ये हुआ था दोस्तों आपका उन्नीस सौ अठहत्तर में, ठीक है। उस समय दोस्तों जो आपके पीएम थे, जो पीएम थे वो थे आपके मोरारजी देसाई, जनता पार्टी के, ठीक है। और दोस्तों जो बयालीसवां संशोधन है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपका लघु संविधान भी कहते हैं। इसमें बहुत सारे काम आपके हुए थे, वो पहले आपको बता चुका हूँ। और साथ ही इसमें आपका मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, मौलिक कर्तव्य को, ठीक है, जो कि आपका स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया था, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका है कि राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? उसकी आयु पैंतीस वर्ष हो, यह आवश्यक है, ठीक है। सांसद चुने जाने की योग्यता रखता हो, ये भी ये भी आवश्यक है। देश का नागरिक हो, ये भी आवश्यक है। लेकिन दोस्तों पढ़ा लिखा हो, ये आपका आवश्यक नहीं है। चाहे दोस्तों देश का राष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री कोई हो, अगर वो अनपढ़ हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यानी पढ़ा लिखा आपका ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला दोस्तों आपका कि निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु भाग नहीं लेते हैं? यानी दोस्तों जब आपका भारत, भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है तो उसमें कौन इसमें से भाग नहीं लेता है? लोकसभा के निर्वाचन सदस्य भाग लेते हैं, राज्यसभा के निर्वाचन सदस्य ये भाग लेते हैं, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचन सदस्य ये भाग लेते हैं, लेकिन दोस्तों राज्यों की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य वो आपका भाग नहीं लेते हैं, यानी कि ऑप्शन डी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा।
अगला आपका कि यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और उपराष्ट्रपति भी ना हो, तब निम्न में से कौन कार्यवाहक राष्ट्रपति आपका होगा? लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का उपसभापति, भारत का महान्यायवादी या सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश? तो दोस्तों उस समय आपका होगा राष्ट्रपति कार्यवाहक होंगे आपके सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है कि निम्नांकित में से में किसका सुमेल नहीं है, यानी कौन इसमें सुमेलित नहीं है आपका। ये दोस्तों आपके कुछ महापुरुष दे रखे हैं, उनके साथ में उनके समाधि स्थल दे रखे हैं। जवाहरलाल नेहरू शांतिवन ये सही है, लाल बहादुर शास्त्री विजय घाट ये भी सही है, इंदिरा गांधी शक्ति स्थल ये भी सही है, लेकिन दोस्तों राजीव गांधी कर्मभूमि ये आपका गलत है, क्योंकि जो आपका राजीव गांधी की जन्म समाधि स्थल है वो दोस्तों उसको नाम है आपका वीरभूमि। और कर्मभूमि किसका समाधि स्थल है दोस्तों? ये है आपका शंकर दयाल शर्मा जी का, शंकर दयाल शर्मा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि भारत के संविधान में निर्धारित किए गए लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है 545, 550, पाँच सौ बावन या 555। ठीक है, तो दोस्तों पहले ये थी दोस्तों पाँच सौ बावन थी, लेकिन अब 550 हो गई है। अब क्यों दोस्तों हो गई है? क्योंकि पता होगा आपको कि 530 तो आपके होते थे राज्यों से, ठीक है, और 20 होते थे आपके संघ शासित प्रदेश से संघ, और दोस्तों दो होते थे आपको आपके एंग्लो इंडियन, ये मैक्सिमम बात कर रहा हूँ मैं समुदाय से। लेकिन दोस्तों पता होगा अब आपको कि दो आपके दो एंग्लो इंडियन समुदाय से होते थे, उनको आपका समाप्त कर दिया गया है, यानी कि इस समय जो आपके लोकसभा सदस्य संख्या जो हो सकती है मैक्सिमम वो आपके 550 हो सकती है, पाँच सौ बावन नहीं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपका वीडियो का एग्जाम होने वाला है उसके लिए दोस्तों हमारे चैनल पर पूरा जीके की टेस्ट सीरीज आपको कंप्लीट करा दी जाएगी, चाहे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, ठीक है, पॉलिटी हो गया आपका, UPGK हो गया, करंट अफेयर, कंप्यूटर, ये सब आपको कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको पता हो देखिए मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ, लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं करते हो, बिल्कुल वीडियो को शेयर आप नहीं करते हो। और दोस्तों साथ ही देखिए आप बता दूँ, देखिए अगर आपको लगता है कि हमारी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है और साथ ही तो, तो आप, आप अगर चाहो तो हमको सपोर्ट कर सकते हो। ये दोस्तों मेरा यूपीआई नंबर है सत्तर बयालीस पैंसठ बयालीस जीरो नौ। अगर दोस्तों जितना देखिए जो आपकी इच्छा हो, अगर आप चाहो तो इसमें सपोर्ट कर सकते हो, वो दोस्तों आपकी मर्जी है, सपोर्ट करना चाहते हो नहीं करना चाहते हो, ठीक है, इसमें किसी से कोई ज़बरदस्ती नहीं है, वो आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग.